हेलो एवरीवन, मैं अभिनव सिंह राठौर स्वागत करता हूं आपका Magnet Brains पे, एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो कि आपके लिए लेकर आता है क्वालिटी कंटेंट 24/7, वो भी बिना किसी पेड सब्सक्रिप्शन के। इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं कंप्लीट रिवीजन। क्या करने जा रहे हैं? पूरा का पूरा कंप्लीट रिवीजन अबाउट पार्लियामेंट। किसका रिवीजन करेंगे हम? पार्लियामेंट का रिवीजन करेंगे, ठीक है। प्रेसिडेंट साहब को नहीं देखेंगे, ऑफकोर्स सी बात है। हम जानते हैं कि पार्लियामेंट के तीन कंपोनेंट आते हैं, एक आता है राज्यसभा, एक आता है लोकसभा और फाइनली हमारे आते हैं प्रेसिडेंट साहब। प्रेसिडेंट साहब को अभी फिलहाल यहाँ पे हम क्या करेंगे, नहीं लेंगे। हम बेसिकली फोकस करने जा रहे हैं किस पे, राज्यसभा पे और लोकसभा पे। प्रॉपर आर्टिकल्स देखेंगे कि कौन सा आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है। ऑफकोर्स हम पूरा का पूरा कंसेप्ट तो देख ही चुके हैं, बट यहाँ पे article wise objective point of view से हम क्या करेंगे, पूरा का पूरा इस पर्टिकुलर चैप्टर का रिवीजन करने जा रहे हैं। स्टार्टिंग करेंगे कॉम्पोजिशन से, एंड पे लेके जाएंगे कमिटीज तक। हम देखेंगे कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, कुछ ऐसे लोग जिन्होंने अपना नाम इतिहास में अंकित कराया। चलिए without any kind of further wait चालू करते हैं हम आज का वीडियो। चलिए आर्टिकल नंबर 79 क्या बोलता है? Parliament will comprise Lok Sabha, Rajya Sabha and the president. Article number 79 में बोलते हैं कि there shall be a parliament for the India that will comprise the Lok Sabha, Rajya Sabha and president. तो हमको कहां से आर्टिकल नंबर 79 से पता चलता है कि पार्लियामेंट के कितने कंपोनेंट है? तीन कंपोनेंट है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट साहब, ठीक है। चलिए राज्यसभा की बात करते हैं। इसको क्या बोला जाता है? काउंसिल ऑफ स्टेट बोला जाता है, अपर हाउस बोला जाता है, और साथ साथ ये सेम फंक्शन रहती है या समवॉट सिमिलर है किससे, house of lords. House of lords कहां आता है? तो हमारे ब्रिटिश पार्लियामेंट में आता है। किसमें आता है? ब्रिटिश पार्लियामेंट में हाउस ऑफ लॉर्ड्स है। और कहीं ना कहीं हमने जो हमारी पूरी व्यवस्था है ज्यादातर हमने ब्रिटेन से ली है, या आप कह लीजिए ब्रिटेन से हमने क्या करा, इंस्पायर होकर हमारी राज व्यवस्था को बिठाया है। तो ब्रिटेन में भी जैसे कि डुअल कैमरल या फिर बेसिकली बाई कैमरल लेजिस्लेचर है, तो हमारे यहाँ भी बाई कैमरल लेजिस्लेचर है। वहाँ हाउस ऑफ कॉमन्स है और हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, तो हमारे यहाँ लोकसभा है और राज्यसभा है। तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स का सिमिलर कौन हो जाएगा? राज्यसभा हो जाएगा। चलिए, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूटेड इन 1952, सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन कब होता है इसका? 1952 में होता है। चलिए आर्टिकल नंबर 80 क्या बोलता है? Composition of council of states, ठीक है, काउंसिल ऑफ स्टेट्स या फिर राज्य सभा, ठीक है। चलिए मैक्सिमम स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो 250 रह चुक रह सकती है। 250 क्या रहेगी इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ रहेगी, जिसमें से 238 लोग कहां से आएंगे? स्टेट्स में से आएंगे। 12 लोग नॉमिनेट होंगे। क्या होंगे? 12 लोग नॉमिनेट होंगे। ये नॉमिनेटेड पीपल कौन होंगे? जिनके पास स्पेशल एक्सपीरियंस and contribution. Special experience किस फील्ड में, तो आर्ट्स की फील्ड में भाई हो गया, या आप कह लीजिए साइंस की फील्ड में हो गया, या आप कह लीजिए कि सोशल वर्क की फील्ड में हो गया, तो ऐसे लोगों को क्या कहते हैं, नॉमिनेट करते हैं। कौन नॉमिनेट करेगा, तो इनको नॉमिनेट करेंगे प्रेसिडेंट साहब। कौन करेंगे इनको नॉमिनेट, प्रेसिडेंट साहब। चलिए बात करते हैं हम उसकी करंट स्ट्रेंथ के बारे में। तो 245 क्या है, करंट स्ट्रेंथ है, जिसमें से 229 स्टेट से आते हैं, चार यूटी से आते हैं। यूटी कौन कौन सी आपकी, दिल्ली, पुदुचेरी और जेएनके, क्योंकि इन्हीं पर्टिकुलर तीन यूटीज में क्या है, लेजिस्लेटिव असेंबली बैठती है। और 12 लोग ऑफकोर्स आपके कौन से हैं, नॉमिनेट हैं। तो टोटल स्ट्रेंथ कितनी होगी, 250, करंट कितनी है, 245। चलिए article number 83 duration of the house क्या बोलता है, ड्यूरेशन ऑफ the house कितनी रहेगी, तो भाई साहब टेन्योर इसका रहेगा छह साल का। कितना रहेगा, छह साल का। तो मतलब एक पर्टिकुलर मेंबर अगर राज्यसभा में नॉमिनेट हो जाता है या डायरेक्ट इनडायरेक्टली इलेक्ट होकर राज्यसभा जाता है तो उसका टर्म कितना होगा, छह साल का होगा, ना कि पांच साल का। ठीक है, रिटायरमेंट की बात करते हैं तो हर दूसरे साल एवरी टू इयर्स कितने लोग रिटायर हो जाते हैं, तो वन थर्ड मेंबर रिटायर हो जाते हैं। उसी प्रपोर्शन में बेसिकली इलेक्शंस भी होते हैं। टोटल सीट्स ऑफकोर्स एक बार की एक बार नहीं जाती हैं, कुछ मेंबर ऑलरेडी वहां बैठे हुए रहते हैं। आर्टिकल नंबर 84 क्या बोलता है, क्वालिफिकेशंस के बारे में। आर्टिकल नंबर 84 क्या बोलता है, क्वालिफिकेशन के बारे में। तो क्वालिफिकेशन के नाम पे हमारे बेसिकली क्या है कि भाई साहब रजिस्टर्ड वोटर होना चाहिए और मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, 30 साल। अगर कोई एक पर्सन 30 इयर्स का है तो ही वो कहां जा सकता है, राज्यसभा में जा सकता है। ठीक है, 30 साल से कम का इंसान राज्यसभा का मेंबर नहीं बन सकता। चलिए आर्टिकल नंबर 85, 89 क्या बोलता है, चेयरपर्सन साहब के बारे में बोलता है और डेप्यूटी चेयरपर्सन साहब के बारे में बोलता है। कौन सा आर्टिकल नंबर 89। चलिए चेयरपर्सन की बात करते हैं तो जैसे कि हमने देखा कि चेयरपर्सन कौन होते हैं, तो उसके वाइस प्रेसिडेंट साहब ही क्या होते हैं, एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन होते हैं। क्या होते हैं, एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन। साथ साथ ये मेंबर ऑफ राज्यसभा या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं होते। क्या नहीं होते, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं होते। क्योंकि ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं होते, दस इनके पास क्या होती है, वोटिंग राइट्स नहीं होती। बट एक एक्सेप्शन ऐसा आ जाता है कि ये क्या कर सकते हैं, डिसाइसिव वोट, डिसाइसिव वोट क्या कर सकते हैं, ये डाल सकते हैं। ठीक है, चलिए, मतलब डिसीजन, ऐसा पर्टिकुलर वोट जो क्या करेगा, डिसीजन लेने में हेल्प करेगा। मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर ऐसा सिनेरियो आ जाता है जहां पे दोनों हाफ हाफ हो जाते हैं और अल्टीमेट डिसीजन लेना जरूरी है, तो उस केस में क्या हो सकते हैं, हमारे चेयरमैन साहब जो रहते हैं, वाइस प्रेसिडेंट साहब जो रहते हैं, वो वोट कर सकते हैं। डेप्यूटी चेयरपर्सन की बात करते हैं, डीवाई इज अगेंस्ट, क्या बोलते हैं आपके शॉर्ट फॉर्म है डेप्यूटी का, तो डीवाई चेयरपर्सन की बात करते हैं, डेप्यूटी चेयरपर्सन की बात करते हैं, तो ये राज्यसभा के मेंबर्स में से ही आएंगे। कहां से आएंगे, he will be a member of Rajya Sabha. ठीक है, पार्लियामेंट मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि पार्लियामेंट में लोकसभा भी आ जाता है, तो इसलिए स्पेसिफाई कर दिया कि भाई साहब ये कहां से आएंगे, राज्यसभा में से ही आएंगे, elected amongst the member of Rajya Sabha.
चलिए आर्टिकल नंबर 92 क्या बोलता है? चेयरपर्सन या फिर डेप्यूटी चेयरपर्सन जो है वो कोई भी मीटिंग में प्रिसाइड नहीं करेंगे। प्रिसाइड का मतलब उसको हेड करना, उसको स्पीयर हेड करना या चेयरपर्सन बनना, ठीक है। While a resolution of his or her removal is under consideration, अगर मान लीजिए इनके रिमूवल का कंसिडरेशन होता है या फिर इनके रिमूवल का प्रोसीजर चल रहा होता है, उस केस में चेयरपर्सन या डेप्यूटी चेयरपर्सन बेसिकली प्रिसाइड नहीं कर सकते। चेयरपर्सन के अगेंस्ट चल रहा है तो चेयरपर्सन नहीं करेंगे, वहां पे कौन बैठेगा? डेप्यूटी चेयरपर्सन बैठेगा। डेप्यूटी चेयरपर्सन और चेयरपर्सन दोनों के खिलाफ चल रहे हैं तो अगेन प्रेसिडेंट साहब क्या करेंगे, ऐसे एक बंदा नॉमिनेट करेंगे जो कि इस पर्टिकुलर मीटिंग को प्रिसाइड करेगा। आर्टिकल नंबर 109 क्या बोलता है? Special procedures in respect to money bill, ठीक है। आर्टिकल नंबर 109 क्या बोलता है? राज्यसभा के कुछ ऐसे special procedures in respect to money bill, मतलब मनी बिल के मामले में राज्यसभा के पास क्या क्या प्रोसीजर्स है, क्या क्या पावर्स हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल बात करूं मनी बिल के बारे में तो ये सिर्फ कहां इंट्रोड्यूस हो सकता है, तो लोकसभा में ही इंट्रोड्यूस होगा, ये राज्यसभा में इंट्रोड्यूस नहीं होगा। Rajya Sabha can not amend, can not amend, ठीक है, मतलब इसमें कोई बदलाव नहीं कर सकती, सिर्फ क्या कर सकते हैं, रिकमेंडेशन दे सकते हैं कि भाई साहब ये चीज को आप ऐसा भी कर सकते हो, उससे ये होगा वो होगा फलाना ढिमकाना, ठीक है। चलिए, Rajya Sabha can hold the bill for only 14 days, मतलब 14 दिन से ज्यादा राज्यसभा इस बिल को होल्ड नहीं कर सकती, 14 दिन के अंदर अंदर पास करना है। अगर 15वां दिन हो जाता है तो वो ऑटोमेटिकली पास माना जाता है। No provision of joint sitting, मतलब अगर मनी बिल के बारे में बात होती है, मनी बिल इंट्रोड्यूस होता है तो उस केस में जॉइंट सिटिंग का कोई भी प्रोविजन नहीं है, ठीक है। चलिए बात करते हैं आर्टिकल नंबर 249 के बारे में। किसके बारे में? 249 के बारे में। याद हो तो ये अपन ने उनके स्पेशल पावर्स के बारे में जब हम पार्लियामेंट में पढ़ रहे थे तो हमने ये पढ़ा था। If Rajya Sabha deem fit, centre can make a law on a state list, ठीक है, इन नेशनल इंटरेस्ट। अगर मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर नेशनल इंटरेस्ट की बात हो रही है, ठीक है, अब वो कंडीशन भी कौन कौन सी है, जैसा नेशनल इमरजेंसी लगी हो, प्रेसिडेंट रूल लगा हो, या फिर कोई इंटरनेशनल ट्रीटी साइन हुई हो, ठीक है, और उस ट्रीटी को इफेक्ट देने के लिए स्टेट लिस्ट का जो लॉ है उसको चेंज करना पड़ेगा, या मान लीजिए स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पे लॉ बनाना पड़ेगा, तो इस केस में परमिशन सेंटर को कौन देगा, तो परमिशन कौन देगा, राज्यसभा ही देगा, ठीक है। They can do so by passing resolution with two third majority. Two third majority कौन सी हो जाती है, स्पेशल मेजोरिटी, कौन सा, फर्स्ट टाइप की स्पेशल मेजोरिटी, ठीक है, of present and voting. Validity of such law कितनी रहेगी, एक साल की रहेगी, मतलब ऐसे लॉ की वैलिडिटी कितनी रहेगी, एक साल की रहेगी, और इसको एन नंबर ऑफ टाइम्स क्या बढ़ाया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है, बट फ्रॉम सेम प्रोसीजर, मतलब दोबारा से यही प्रोसीजर करना पड़ेगा एक साल के बाद, और फिर फाइनली क्या होगा, उस चीज को वापस लागू करा जा सकता है, मतलब परमानेंटली नहीं बनेगा, बट हाँ एक टाइप से आप कह सकते हैं कि ये परमानेंटली चल सकता है, क्योंकि राज्यसभा इसको कितनी भी बार क्या कर सकती है, पास कर सकती है।
चलिए आर्टिकल नंबर 312 अगेन एक स्पेशल पावर होती है regarding the all India services, IAS, IPS, foreign services, forest services, इसको लेके। तो सिर्फ राज्यसभा ही क्या कर सकती है, एक नया ऑल इंडिया सर्विस बना सकती है, ठीक है। अगेन स्पेशल मेजोरिटी से क्या करना पड़ेगा, उसको एक रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करते हैं। मैक्सिमम सीट राज्यसभा की कौन से स्टेट में है, तो उत्तर प्रदेश में आती है टोटल तेरह सीट, ठीक है। टोटल कितनी आ जाती है, तेरह सीट आ जाती है। मैं मध्य प्रदेश से हूं तो मध्य प्रदेश में कितनी सीट आती है राज्यसभा की, तो ग्यारह सीटें आती हैं, ठीक है। आप कौन कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं और उसकी कितनी राज्यसभा की सीटें हैं, प्लीज आप कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा। मिनिमम सीट की बात करते हैं तो मिनिमम सीट कहां से आती है, अगेन गोवा से आती है, जो कि एक सीट होती है, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर राज्यसभा से कौन कौन रहे हैं, तो श्रीमती इंदिरा गांधी जी रही हैं, एच डी देव गौड़ा जी रहे हैं, आई के गुजराल जी रहे हैं और फाइनली हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह भी कहाँ रहे हैं, राज्यसभा से ही प्राइम मिनिस्टर चुने गए हैं। चल लीडर इन राज्यसभा की बात करते हैं तो पीयूष गोयल साहब हैं जो कि 14 जुलाई 2021 को बनाए गए थे, ठीक है। लीडर ऑफ ऑपोजिशन की बात करते हैं तो मल्लिकार्जुन खड़गे थे जो कि फरवरी 2021 में बनाए गए। इससे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे क्या हुआ करते थे, तो हमारे committee estimate committee on public accounts के हेड हुआ करते थे, चेयरपर्सन हुआ करते थे। करंट चेयरपर्सन की बात करते हैं हम, मतलब चेयरपर्सन मतलब कौन होगा, ये हमारे वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। तो जगदीप धनखड़ जी हैं, फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट है। इससे पहले एम वेंक, एम, एम वेंकैया नायडू जी हुआ करते थे। करंट डेप्यूटी चेयरपर्सन की बात करते हैं तो हरिवंश नारायण सिंह जी कौन है, हमारे करंट डेप्यूटी चेयरपर्सन है किसके, राज्यसभा के, ठीक है। तो ये दो चीजें जो हो गई, ये बात कर रहे हैं राज्यसभा के बारे में, ठीक है। लीडर ऑन द हाउस कौन हो गए, अगेन पीयूष गोयल जी हो गए। लीडर ऑफ द हाउस कौन नॉमिनेट करेगा, तो प्राइम मिनिस्टर करेगा। कौन करेगा इसको नॉमिनेट, प्राइम मिनिस्टर करेगा, ठीक है, ना कि प्रेसिडेंट, ठीक है। ऑपोजिशन लीडर की बात करते हैं तो मल्लिकार्जुन खड़गे जी हैं। चलिए लोकसभा, अब बात करने जा रहे हैं लोकसभा के में, जिसको बोला जाता है हाउस ऑफ पीपल या लोअर हाउस भी, ठीक है। चलिए आर्टिकल नंबर 81 अगेन क्या बोलता है, कॉम्पोजिशन के बारे में बात करता है, ठीक है। मैक्सिमम स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो 552 क्या हो सकती है, मैक्सिमम स्ट्रेंथ हो सकती है। अगेन इस चीज को फिक्स कर दिया गया था कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू। 530 सीट्स कहां से आएगी, स्टेट में से आएगी। 20 सीट्स कहां से आएगी, यूनियन टेरिटरी में से आएगी। और दो कौन से रहेंगे, नॉमिनेटेड। ये कौन से नॉमिनेटेड रहेंगे, एंग्लो इंडियन, ठीक है। बट हालांकि इसको 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2019 जब इनैक्ट करा गया था, जो कि 126वां प्रस्ताव था, तो उसको उससे हटा दिया गया था। मतलब अब हमारे यहाँ पे ये एंग्लो इंडियन की सीट अब नहीं है। क्या है, एंग्लो इंडियन की सीट अब नहीं है, ठीक है। इसलिए मैंने यहाँ पे भी स्टार लगा रखा है। चलिए ठीक है, करंट स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो अब दो हट जाएंगे, कितने हो जाएगी, 540 थ्री हो जाएगी यहां से, ठीक है। तो 530 स्टेट्स में से है, 13 यूटी में से है। यूटी में भी दिल्ली में सात, पुदुचेरी में एक और जेएनके में कितने हो गए आपके पांच, ठीक है। ये हो जाता है आपके क्या, पूरी की पूरी स्ट्रेंथ किसकी, आपके लोकसभा की। चलिए आर्टिकल नंबर 93 किसके बारे में बोलता है, तो आर्टिकल नंबर 93 बोलता है speaker, deputy speaker of the house के बारे में, ठीक है। स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर के बारे में बोलता है। दोनों कहां से आएंगे, तो दोनों लोकसभा से आएंगे, ठीक है। दोनों का क्या होगा, इनडायरेक्ट इलेक्शन, ठीक है। चलिए स्पीकर की बात करते हैं तो again elected from amongst the member of Lok Sabha. जब हम स्पीकर के और डिटेल में बात करी थी, याद करिए कंसेप्चुअल पर्टिकुलर वीडियो में, तो हमने उसके पावर के बारे में, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में भी अच्छे से पढ़ा था। स्पीकर प्रोटेम की बात करते हैं तो ये प्रेसिडेंट साहब अपॉइंट करते हैं, ठीक है, among the members of Lok Sabha. Generally क्या होता है, कन्वेंशन ऐसा है भाई, आप कह लीजिए परिस्थिति के, परिस्थिति तो नहीं कहूंगा, बट हाँ एक टाइप की प्रथा ऐसी बनी चाहिए कि भाई साहब जो क्या होगा, एल्डर मोस्ट या फिर सीनियर मोस्ट, ठीक है, सीनियर मोस्ट पर्सन को क्या बनाया जाता है, प्रोटेम स्पीकर बनाया जाता है। क्या काम होता है इसका, to administer oath of new Lok Sabha member, ठीक है, administer oath of new Lok Sabha member. साथ ही साथ ये अलाउ करते हैं कि अब आप अपने आप आपस में से क्या कर सकते हैं, एक डेप्यूटी स्पीकर और स्पीकर चूज कर सकते हैं। चलिए 83 के बारे में बात करते हैं। आर्टिकल नंबर 83 क्या बोलता है, ड्यूरेशन के बारे में बोलता है। टेन्योर कितना रहेगा, पांच साल रहेगा, जिसके बाद क्या कर दिया जाएगा, इसको डिसॉल्व कर दिया जाएगा। क्या कर दिया जाएगा, डिसॉल्व कर दिया जाएगा। डिसॉल्यूशन की बात होती है तो पांच साल से पहले भी क्या करा जा सकता है, डिसॉल्व करा जा सकता है। कौन करेगा इसको, तो प्रेसिडेंट करेंगे, ठीक है। कब करेंगे, on recommendation of prime minister, ठीक है। चलिए आर्टिकल नंबर 331 अगेन एंग्लो इंडियन के बारे में बात कर रहा था, जिसको अभी रिसेंटली किससे हटा दिया गया है, 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 2019। टोटल कौन सा प्रस्ताव था, 126वां प्रस्ताव था कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का, और अल्टीमेटली फाइनली हुए कितने हैं, 104 हुए। तो 104 में से ये एक और पर्टिकुलर चीज थी जो कि हटाई गई थी, नॉमिनेशन ऑफ एंग्लो इंडियंस। पहले की बात करता तो उसको कौन नॉमिनेट करा करते थे, प्रेसिडेंट साहब नॉमिनेट करा करते थे। चलिए नेक्स्ट आता है आर्टिकल नंबर 330, जो कि किसकी बात करता था, रिजर्वेशन की। याद करिए, अब ध्यान दीजिएगा, ये रिजर्वेशन कहां है, लोकसभा में, ठीक है। ये रिजर्वेशन कहां है, लोकसभा में, ना कि राज्यसभा में, ठीक है। चलिए शेड्यूल कास्ट की बात करते हैं तो 84 सीट्स टोटल इंडिया में ऐसी हैं जो कि शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व्ड हैं, साथ साथ शेड्यूल ट्राइब के लिए 47 सीट्स हैं। ये किस अनुपात में है या किस बेसिक रेशियो में है, तो पॉपुलेशन के, पॉपुलेशन के रेशियो के बेसिस पे हैं, ठीक है। तो टोटल 131 सीट्स कितनी है लोकसभा में रिजर्व्ड है, ठीक है। अब आते हैं वर्किंग ऑफ पार्लियामेंट के बारे में कि भाई पार्लियामेंट कैसे काम कर रही है क्या नहीं है। तो आर्टिकल नंबर 100 किसके बारे में बोलता है? आर्टिकल नंबर 100 बोलता है कोरम के बारे में कि मतलब मिनिमम नंबर ऑफ पीपल, ऐसे कितने लोग चाहिए मिनिमम कि भाई जिससे हम क्या कर सकते हैं, पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो कोरम कितना होता है? 1/10 ऑफ टोटल स्ट्रेंथ होता है क्या आपका कोरम। तो दैट मींस 55 मेंबर्स किसमें हो गए, लोकसभा में हो गए, और 26 मेंबर्स किसमें हो गए, राज्यसभा में। ऐसे हो गए कि मतलब इनके बिना दैट मींस कम से कम स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए लोकसभा में, 55 होनी चाहिए, और राज्यसभा में कितनी, 26 होनी चाहिए, तभी जाके क्या होगा, एक पर्टिकुलर सेशन को आगे चलाया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आर्टिकल नंबर 108, जो कि क्या बोलता है आपका जॉइंट सिटिंग। मतलब एक साथ क्या होता है जब ये सिचुएशन ऑफ डेडलॉक हो जाती है, मतलब मान लीजिए एक पर्टिकुलर ऐसा बिल है जो कि लोकसभा से पास हो गया, राज्यसभा से नहीं हो रहा, या राज्यसभा से पास हो गया लोकसभा से नहीं हो रहा, और उस पर्टिकुलर बिल को इनैक्ट करना जरूरी है, तो प्रेसिडेंट साहब कौन बुलाएगा इसको, समन्ड बाय प्रेसिडेंट, ठीक है। कब बुलाया जाता है, जब केस ऑफ डेडलॉक, ठीक है। चलिए, can not be called in money bill और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल। अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल होता है या मनी बिल होता है, उस केस में ज्वाइंट सिटिंग का प्रावधान इंडिया में नहीं है, ठीक है। सीधी सी कहानी है भाई साहब, उस टाइम पे ज्वाइंट सिटिंग नहीं होगी, ठीक है। प्रोविजन अडॉप्टेड फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, कहां से लिया है हमने ये ज्वाइंट सिटिंग का प्रोविजन, तो ऑस्ट्रेलिया से लिया है। चलिए आर्टिकल नंबर 118 की बात करते हैं। 118 क्या बोलते हैं, speaker of Lok Sabha to preside over joint sitting. मतलब ज्वाइंट सिटिंग जब होगी तो उसको प्रिसाइड कौन करेगा, उस पर्टिकुलर सेशन का कह लीजिए या उस पर्टिकुलर सिटिंग का हेड कौन होगा, तो हमारे लोकसभा के स्पीकर साहब होंगे, ठीक है। आर्टिकल नंबर 107 क्या बोल जाता है, provision as to introduce and passing of bill, जो कि हमने प्रॉपरली तरीके से बात कर ली थी, इसके बारे में और थोड़ा संक्षेप में आगे बात करेंगे। चलिए आर्टिकल नंबर 110 अगेन किससे बिलोंग करता है, मनी बिल से बिलोंग करता है। क्या क्या चीजें आई थी इस पे हमने प्रॉपरली देख लीजिए। कोई भी टैक्स से रिलेटेड चीज है उसको बढ़ाना हो कम करना हो, अप्रोप्रिएशन की बात आ जाती तो वो मनी बिल आ जाता है, ठीक है। Only introduce in Lok Sabha with prior consent of president, that means इस पर्टिकुलर बिल को प्रेसिडेंट साहब की प्रायर कंसेंट से ही क्या बोला जाता है, इंट्रोड्यूस करा जाता है। अब देखो प्रायर कंसेंट आ रही है, ठीक है, इसका मतलब यह है कि प्रेसिडेंट साहब को अल्टीमेटली इस पर्टिकुलर बिल पे पास मतलब साइन करना ही होगा, उनको अपना असेंट देना ही होगा। असेंट ना देने की सस्पेंसिव वीटो, पॉकेट वीटो, ये सब चीजें प्रैक्टिस करने का यहाँ पे कोई सेंस ही नहीं बनता। क्यों क्यों कर रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी वो प्रायर कंसेंट इस बिल को दे रहे हैं। Speaker to declare any bill money bill और नॉट, मतलब कौन डिसाइड करेगा कि एक पर्टिकुलर बिल मनी बिल है कि नहीं, तो स्पीकर साहब करेंगे। आर्टिकल नंबर 117 में अगर हमने क्या बात करी थी, फाइनेंशियल बिल टाइप 1 और फाइनेंशियल बिल टाइप 2 के बारे में। आर्टिकल नंबर 117 क्लॉज 1 फाइनेंशियल बिल टाइप 1 और क्लॉज 3 किसके में, फाइनेंशियल बिल टाइप 2 के बारे में। चलिए आर्टिकल नंबर 112 मतलब एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है, मतलब बजट की बात होती है, ठीक है। तो बजट स्पेसिफिकली प्रोवाइडेड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, स्पेसिफिकली एम्बेडेड है, एक पर्टिकुलर आर्टिकल आता है तो बजट का पूरा का पूरा सोर्स कहां से आता है, तो we the people that means constitution से आता है, ठीक है। कहां से आएगा? कॉन्स्टिट्यूशन से आएगा। रेल बजट की बात करते तो रेल बजट को एक्वर्थ कमेटी ने क्या करा था, पृथक करने का रिकमेंडेशन किया था, ठीक है। कमेटी कब बनी थी? 1921 में बनी थी। रिकमेंडेशन कब आता है? 1924 में आता है। पहला रेल बजट किसने प्रेस करा था? हमारे जॉन मथाई साहब ने करा था। किसने करा था? जॉन मथाई साहब ने करा था, अगेन आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है, मतलब 1947 के टाइम का, ठीक है। 2017 में क्या करा गया, इसको वापस मर्ज कर दिया गया मेन बजट के साथ ही, मतलब अब रेल बजट क्या होगा, अलग तरीके से नहीं आएगा, जो नॉर्मल बजट है उसी के साथ क्या रहेगा, ये मर्ज कर दिया जाता है। Stages in enactment of bill, सबसे पहले प्रेजेंटेशन होगा। बात करते थे हम 2017 से पहले की, कब इंट्रोड्यूस कराया जाता था? Last working day of February, ठीक है। तो last working day of February को क्या किया जाता था, यह पर्टिकुलर बजट पेश किया जाता था। 2017 में क्या होता है, इसको एक साथ प्रेजेंट करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। अगर स्टेजेस ऑफ एनैक्टमेंट की बात कर रहे थे तो सबसे पहले अपन ने क्या देखा था कि प्रेजेंटेशन देखा था कि प्रेजेंटेशन कब होता है, तो 1 फरवरी 2017 से होता है, ठीक है। जनरल डिस्कशन की बात करते हैं तो जनरल डिस्कशन में क्या होता है, वोट ऑन क्रेडिट लिया जाता है। क्या लिया जाता है? वोट ऑन क्रेडिट लिया जाता है। अगेन ये एक पर्टिकुलर चीज है जो कि क्या कहते हैं, बजट में से कुछ एक पर्टिकुलर अमाउंट निकालने के लिए होता है ताकि गवर्नमेंट अपनी day to day administration activities क्या कर सके, चला सके, ठीक है। तो जनरली कितना होता है ये, 1/6 ऑफ द बजट. कितना होता है ये, 1/6 ऑफ द बजट. चलिए आर्टिकल नंबर 117 क्या बोलता है, वोट ऑन अकाउंट की बात करता है, ठीक है। आर्टिकल नंबर 116 किसकी बात करता है, वोट ऑन अकाउंट की बात करता है, जो कि vote of credit of exceptional grants के बारे में रहती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं scrutiny by departmental committees. Departmental committees के आगे आके और एक बार देखेंगे, बट अभी क्या होती है, बजट जनरल डिस्कशन के बाद क्या होता है, डिपार्टमेंटल कमिटीज को दिया जाता है जो कि इसको प्रॉपर तरीके से स्क्रूटनाइज करती है, प्रॉपर तरीके से इसकी देख करती है, एग्जामिन करती है और प्रॉपरली क्या करती है, हर एक ग्रांट की स्पेशल रिपोर्ट बनाती है और फिर पार्लियामेंट के सामने पेश करती है। चलिए vote on demand for grant की बात करते हैं। आर्टिकल नंबर 115 में क्या दिया गया है, supplementary additional and excess grant के बारे में दिया गया है। अब इन ग्रांट्स पे क्या होता है कि कट मोशंस लेकर आते हैं। क्या होते हैं? कट मोशन लेकर आते हैं, जैसे कि policy cut motion, economic cut motion और टोकन कट मोशन। चलिए आर्टिकल नंबर 114 क्या बोलता है, अप्रोप्रिएशन बिल के बारे में बोलता है, ठीक है। It's a type of money bill. Appropriation bill किसके लिए होता है? कोई भी टाइप का फंड डेबिट या क्रेडिट करने के लिए। मतलब अगर पर्टिकुलर गवर्नमेंट को क्या करना है, पैसा डालना है या पैसा निकालना है, कहां से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में से, ठीक है, तो वो बिना अप्रोप्रिएशन बिल इंट्रोड्यूस करे नहीं कर सकती, ठीक है। चलिए आर्टिकल नंबर 266 किसके बारे में बात करता है, 266(1 और 266(2 के बारे में जब हम बात करते हैं तो एक कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया के बारे में बात करता है। और आर्टिकल 267 किसके बारे में बात करता है, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के बारे में। ये सब हम फंड्स क्या कर चुके हैं, ऑलरेडी देख चुके हैं, सब चीजों को प्रॉपरली एक्सप्लेन तरीके से समझ चुके हैं। अभी फिलहाल सिर्फ आर्टिकल आपके सामने है। चलिए डिवाइसेस ऑफ पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग की बात करते हैं कि पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग किस किस पर्टिकुलर चीजों से होती है, क्या क्या ऐसी डिवाइसेस फॉर्मुलेट करी गई हैं। सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन आवर के बारे में। तो सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन आवर क्या होता है। ये एक ऑफिशियल आवर होता है। क्या होता है? ऑफिशियल आवर होता है। इसमें क्या होता है, ऑपोजिशन कुछ सवाल पूछता है गवर्नमेंट से और गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, जवाब देना पड़ता है। क्वेश्चंस जो रहते हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन आवर के तीन टाइप के रहते हैं और ये क्वेश्चंस एडवांस में सबमिट करने होते हैं किसको, स्पीकर साहब को। सबसे पहले बात करते हैं स्टार्ड क्वेश्चन के बारे में। जनरल की बात करूं तो 11 से 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं स्टार्ड। मैक्सिमम कितने पूछे जा सकते हैं तो 20 पूछे जा सकते हैं, ठीक है। रिक्वायर्स ओरल आंसर, मतलब इनका आंसर कैसा होगा, ओरल आंसर होगा। अब क्योंकि जवाब ओरल रहेगा तो साथ में कोई कॉम्प्लीमेंट्री क्वेश्चन या सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछने की इजाजत इनको मिल जाती है। अनस्टार्ड क्वेश्चन के बारे में पूछे तो ऐसे क्वेश्चन जिनका जवाब लिखित फॉर्म में आना चाहिए, मतलब बेसिकली स्टेटा डेटा या स्टैटिस्टिक्स से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो वो अनस्टार्ड क्वेश्चन माना जाता है और it requires written answer. Written answer जब मिल जाता है तो उस पर कोई भी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछने की अलाउड नहीं है, इजाजत नहीं होती। चलिए नेक्स्ट का बात करते हैं हम। एक आता है आपका तीसरा कौन सा, शॉर्ट नोटिस स्टार्ड क्वेश्चन, ठीक है। इसमें क्या होता है, बेसिकली नोटिस पीरियड कम रहता है, इमीडिएटली क्या बताना पड़ता है अपने स्पीकर साहब को सबमिट करना पड़ता है। किसको करेंगे आप, स्पीकर को सबमिट करेंगे और स्पीकर ही अल्टीमेटली क्या करेगा, डिसाइड करेगा। क्या डिसाइड करेगा कि ये पर्टिकुलर सवाल पूछना चाहिए या इसको अलाउ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मैक्स टू मैक्स एक वीक का नोटिस के एडवांस में तो ऑफकोर्स देना ही पड़ता है ये वाला। तो शॉर्ट नोटिस स्टार्ट क्वेश्चन क्या होता है, अगेन एक स्टार्ट क्वेश्चन टाइप का होता है जिसमें रिक्वायर्स ओरल आंसर, बट इसका नोटिस पीरियड कितना होता है, थोड़ा कम होता है कंपेरेटिव टू स्टार्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जीरो आवर। जीरो आवर क्या है, एक आपका इनोवेशन है इन पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग।
ठीक है, पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग में क्या है, एक इनोवेशन है, ठीक है, सिंस 1962 से इसको क्या कर दिया जाता है, फॉलो कर दिया जाता है। और ये एक टाइप से कह सकते हैं अनऑफिशियल आवर है। इसमें पूरा हल्ला गुल्ला होता है, शोरगुल होता है और बहुत सारी चीजें सामने आती हैं। मोशन की बात करते हैं, मोशन भी एक टाइप का क्या है, प्रोसीडिंग है, जिसके थ्रू क्या होती है, हर एक पर्टिकुलर टास्क आगे रखा जाता है, बिना मोशन लाए कोई भी काम नहीं हो सकता पार्लियामेंट में, ठीक है। सबसे पहले सब्सटैंशिव मोशन की बात करते हैं, ये कैसा होता है, कोई भी एक नया बिल लेकर आना होता है या कोई भी नया मोशन लाना होता है तो सब्सटैंशिव मोशन होता है, उस पर डिस्कस होता है। अगर उसको सब्सटीट्यूट करना है, ठीक है, दैट मीन्स उसको पूरा का पूरा चेंज करना है, तो उसके केस में सब्सटीट्यूट मोशन लाया जाता है, नहीं तो एक सब्सिडरी मोशन लाया जाता है जिसकी उसमें क्या करता है, अमेंड करता है। एंसिलरी, सुपरसीडिंग और अमेंडमेंट मोशन इसके क्या होते हैं, टाइप्स होते हैं। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं मोशन के और भी क्वेश्चन मोशन तो एक तो क्लोजर मोशन होता है, simple closure, closure by compartment, kangaroo, guillotine, ये अलग अलग टाइप के क्या होते हैं, क्लोजर मोशन होते हैं। क्लोजर मोशन में क्या हुआ, जो भी डिस्कशन हो रहा है will put to an end and voting conducted, ठीक है, सीधा क्या हो गया, वोटिंग कंडक्ट होगी, कोई भी मोशन चल रहा है उसको पर्टिकुलर डिस्कशन को एंड करने के लिए, सीधा वोटिंग करने के लिए क्या होता है, इस क्लोजर मोशन को लेकर आया जाता है। चलिए प्रिविलेज मोशन की बात करते हैं तो concern with the breach of parliamentary privileges. अगर कोई एक पर्टिकुलर इंसान क्या होता है, पार्लियामेंट प्रोसीडिंग को या अपनी प्रिविलेजेस को ब्रीच करता है तो उसके अगेंस्ट क्या लाया जाता है, privilege motion. Again calling attention motion मतलब कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक पे ध्यान लाने के लिए कॉलिंग अटेंशन मोशन आता है। एडजर्नमेंट मोशन की भाई साहब सभा को आप बंद कर दीजिए। नो कॉन्फिडेंस मोशन की भाई साहब अब हमको इस सरकार में या हमको इस पर्टिकुलर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में, ठीक है, तो नो कॉन्फिडेंस मोशन इंपॉर्टेंट हो जाता है। इससे क्या होता है, गवर्नमेंट या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर इनके अगेंस्ट लाया जाता है और इनको हटाने के लिए क्या लाया जाता है आपका no confidence motion. Confidence motion की बात करते हैं तो अगेन इसका ऑपोजिट हो जाएगा, ये लाने के लिए या इंट्रोड्यूस के लिए नहीं होता, बट हाँ ये दिखाने के लिए होता है कि भाई साहब आज भी क्या है, क्योंकि देखिए इन दोनों की क्या है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, टुवर्ड्स लोकसभा, तो इस लोकसभा की कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाए रखने के लिए क्या लाते हैं, कॉन्फिडेंस मोशन लाते हैं। मोशन ऑफ थैंक्स की बात आती है, धन्यवाद देने के लिए। अगर मान लीजिए ये मोशन ऑफ थैंक्स पास नहीं होता तो भाई साहब सीधी सिचुएशन किसकी आ जाती है, नो कॉन्फिडेंस की आ जाती है। No day yet no motion की बात करते हैं तो अगेन ये ऐसा क्या होता है, वो पर्टिकुलर क्वेश्चन दिया जाता है जो पूछा जाता है और उसके लिए डिस्कशन, उसके लिए टॉपिक जो है उसके लिए डिस्कशन की डेट नहीं फिक्स करी जाती, तो उसको क्या बोलते हैं, no day yet motion. Finally dilatory motion, again सब चीजें खत्म करो, सीधा वोटिंग पे आ जाओ।
चलिए हाफ आवर डिस्कशन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। हाफ आवर डिस्कशन क्या है, अगेन एक इनोवेशन है, स्पीकर साहब इसके लिए तीन दिन रख सकते हैं एक पर्टिकुलर वीक में, ठीक है। Speaker can allot three days in a week, ठीक है, हाफ आवर डिस्कशन के लिए। शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन की बात होती है, it is also known as two hour discussion. Again speaker साहब डिसाइड करेंगे कि किस पर्टिकुलर डे पे कौन सा का डिस्कशन आवर होना चाहिए। रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो मोशन सबसे पहले एक रेजोल्यूशन होता है, फिर वो मोशन बनता है, फिर वो आगे आके प्रोसीडिंग हो जाती है। तो रेजोल्यूशन की बात करते हैं तो सबसे पहले प्राइवेट मेंबर रेजोल्यूशन आता है, जो कि कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, ठीक है, कौन लेकर आएगा, member of parliament who is not a part of government, ठीक है। अब ये मेंबर मेजॉरिटी पार्टी का भी हो सकता है, अपोजिशन का भी हो सकता है, या किसी और पार्टी का भी हो सकता है। गवर्नमेंट रेजोल्यूशन की बात करते हैं, अगेन एक ऐसा पर्टिकुलर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो कि गवर्नमेंट का पार्ट है, अगर वो कोई रेजोल्यूशन लेकर आता है तो उसको गवर्नमेंट बोलते हैं। फाइनली स्टैट्यूटरी, इन दोनों में से कोई भी एक पर्टिकुलर रीजन के लिए आता है तो उसको स्टैट्यूटरी मोशन बोला जाता है। लेम डक सेशन कौन सा होता है, वो उन लोगों के लिए होता है जो कि नई लोकसभा में जब गठन होता है, नई जनरल इलेक्शन होते हैं, उनमें चूज होकर नहीं आ पाता, उनके लिए लेम डक सेशन रखा जाता है, ठीक है। लेम डक नहीं है, लेम डक है, ठीक है। चलिए लैंग्वेज ऑफ सेशन की बात करते हैं तो आर्टिकल नंबर 348 क्या बोलता है, हिंदी चूज करी जाएगी या अंग्रेजी चूज करी जाएगी। ये दो क्या है हमारे प्रोसीडिंग की ऑफिशियल लैंग्वेज, ठीक है। पार्लियामेंट प्रोसीडिंग की ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सी है, हिंदी है, इंग्लिश है, कौन बोलता है, आर्टिकल 348। आर्टिकल नंबर 120 सब क्लॉज 1 क्या बोलता है कि आप प्रिसाइडिंग ऑफिसर, चेयरपर्सन हो गए या स्पीकर साहब हो गए, इनकी परमिशन से आप क्या कर सकते हो, अपनी वर्नाकुलर लैंग्वेज भी या आपके भी जो लोकल लैंग्वेज है उसमें भी आप क्या कर सकते हो, आप बोल सकते हो। जैसे कि शपथ की बारी आई थी तो हमारे कुछ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ऐसे थे जिन्होंने अपनी वर्नाकुलर लैंग्वेज में शपथ ली थी, और अगेन परमिशन पर कौन देगा, स्पीकर साहब देंगे या चेयरपर्सन साहब देंगे, बेसिकली प्रिसाइडिंग ऑफिसर। चलिए सेशंस ऑफ पार्लियामेंट की बात करते हैं। समनिंग, समनिंग मतलब बुलाना, कौन बुलाएगा तो प्रेसिडेंट साहब, ठीक है। उसके बाद आता है एडजर्नमेंट, एडजर्नमेंट कौन करेगा, स्पीकर साहब, ठीक है, बट टाइम जो रहेगा डिफाइंड रहेगा, ठीक है। उसके बाद आता है adjournment sine die. Adjournment sine die की बात करते हैं तो अगेन प्रेसिडेंट साहब करेंगे थ्रू नोटिफिकेशन, ठीक है, और इसमें टाइम नहीं मेंशन करा जाता, ठीक है। डिसोल्यूशन की बात करते हैं, अगेन कौन करेंगे, प्रेसिडेंट साहब करेंगे, किसके रिकमेंडेशन पे, तो पीएम साहब के रिकमेंडेशन पर। प्रोरोगेशन अगेन पूरा सदन का जो है, पूरा का पूरा जो पर्टिकुलर मीटिंग है उस पर्टिकुलर सेशन की या उस पर्टिकुलर मंथ की, उसको खत्म कर देना।
चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। सबसे पहले लोकसभा स्पीकर कौन थे? जीवी मावलंकर। कौन थे? जीवी मावलंकर थे। करंट लोकसभा स्पीकर कौन है? तो हमारे ओम बिरला साहब हैं। प्रोटेम स्पीकर की बात करें कि इन्होंने इनको शपथ दिलवाई थी तो वीरेंद्र कुमार जी थे pro tem speaker. Leader of the house की बात करते हैं तो honourable prime minister Shri Narendra Modi ji हमारे कौन है? ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, साथ साथ लीडर ऑफ द हाउस भी हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन अभी हालांकि क्या है, वेकेंट है, ठीक है। अब देखिए लीडर ऑफ अपोजिशन बनने के लिए बेसिकली क्या होना चाहिए, आपके पास 10% ऑफ द टोटल सीट्स ये होनी चाहिए। अगर आपकी पॉलिटिकल पार्टी कम से कम 10% सीटों पर आके चुन के आती है, दैट मींस कम से कम 55 सीट, ठीक है, तो क्या होगा, आप अपनी पार्टी से एक ऑपोजिशन लीडर खड़ा कर सकते हो। बट आज का सिनेरियो ऐसा है, कोई भी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी के पास 10% ऑफ द सीट नहीं है फिलहाल के लिए, इसलिए क्या है, ये वेकेंट है, ठीक है। कौन सी लोकसभा है? तो हमारी सत्रहवीं लोकसभा है, सेवनटीन्थ लोकसभा है, ठीक है। करंट परसेंटेज ऑफ वुमेन की बात करें तो अभी तक का सबसे हाईएस्ट है, which is 14% of women हमारे यहाँ पे कौन है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स है, जो कि अभी तक का सबसे हाईएस्ट है। चलिए पार्लियामेंट्री कमिटीज के बारे में बात करते हैं। पार्लियामेंट्री कमिटीज क्यों लाई जाती हैं? ताकि जो उनका कॉम्प्लेक्स और वॉल्यूमिनस फंक्शन है उसको थोड़ा तेज करा जा सके, उसको थोड़ा अच्छे तरीके से, बेटर तरीके से करा जा सकते हैं। कमेटी की बात करते हैं तो एक होती है स्टैंडिंग कमेटी जो कि परमानेंट नेचर की होती है और हर साल क्या होता है, नई इनकी बेसिकली क्या होता है, नए मेंबर्स को चूज करा जाता है, ठीक है। तो एक कंटिन्यूस बेसिस पे काम करते हैं। चलिए दूसरी होती है एडहॉक कमिटीज, ऐसी पर्टिकुलर कमिटीज जिनका नेचर कैसा होता है, टेम्पररी होता है, जिनका नेचर कैसा होता है, टेम्पररी होता है, और ये किसी एक पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए या एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए बनाई जाती है। जैसे उस ऑब्जेक्टिव को या टास्क को कंप्लीट कर लेते हैं, इसको क्या कर दिया जाता है, सीज टू एग्जिट, मतलब डिसॉल्व कर दिया जाता है, ठीक है। दो टाइप की होती है, एक एडवाइजरी और एक इंक्वायरी नेचर की, ठीक है। चलिए देखिए स्टैंडिंग कमिटीज के बारे में अगर हमने कन्वेंशनल कमिटीज के बारे में बात करी है जो कि सिंगल हाउस हो सकती है या ज्वाइंट हाउस हो सकती है, मतलब एक ही पर्टिकुलर कमेटी के मेंबर रहेंगे या दोनों मेंबर रह सकते हैं। सेकंड डिपार्टमेंटल कमिटीज की बात करते हैं जो कि किसमें रोल प्ले करती है, बजट में, ठीक है। चलिए एडहॉक कमिटीज की बात करते हैं, अगेन इंक्वायरी कमेटी आ जाती है नेचर की, जो कि क्या करेगी, इंक्वायरी इन स्पेसिफिक रिपोर्ट और पर्टिकुलर सब्जेक्ट। एडवाइजरी कमेटी की बात करते हैं तो constituted to report on any bill, procedure to be made by the speaker और चेयरपर्सन। चलिए इंपॉर्टेंट कमिटीज की बात करते हैं, अगेन एक बार देखते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी जो होती है हमारी स्टैंडिंग कमेटी है, क्या है ये, एक स्टैंडिंग कमेटी है, ठीक है। सबसे पहले 1921 में सेटअप करी गई थी। कब करी गई थी? 1921 में सेटअप करी गई थी। जो आपका एक्ट ऑफ 1919 आया था उसमें इसका प्रोविजन बनाया गया था। 22 मेंबर कमेटी होती है जिसमें से पंद्रह पंद्रह कहां से आते हैं लोअर और सात कहां से आते हैं अपर हाउस में से, मतलब 15 लोकसभा से और सात आपके राज्यसभा से आते हैं। टर्म कितना होता है? टेन्योर इनका होता है एक साल का, और मिनिस्टर क्या होते हैं? मेंबर नहीं बन सकते। चेयरपर्सन जो है या चेयरमैन जो है वो कौन अपॉइंट करेगा? तो स्पीकर साहब करेंगे, ठीक है, अमंग द मेंबर्स। सबसे पहले चेयरपर्सन की बात करते हैं तो डब्ल्यू एम हेली हुआ करते थे। कब? Before independence, before independence. First chairperson after independence कौन थे? तो आर के षणमुख चेट्टी जी। आर के षणमुख चेट्टी जी कौन थे? हमारे फर्स्ट चेयरपर्सन थे किसके? पब्लिक अकाउंट कमेटी के। कब? 1947 के बाद। करंट की बात करते हैं तो अधीर रंजन चौधरी साहब जो हैं ये अभी चेयरपर्सन है किसके? आपके पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के। चलिए एस्टिमेट कमेटी की बात करते हैं। अगेन ओरिजिन कब होता है? 1921 में होता है। Post independence constituted in 1950 on recommendation of John Mathai, ठीक है, जो कौन थे उस टाइम के फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे, ठीक है। चलिए 30 मेंबर कमेटी होती है, बट यहाँ पे एक्सेप्शन क्या है? सभी के सभी मेंबर कहां से आते हैं? लोकसभा से आते हैं। टेन्योर अगेन एक साल का रहेगा, मिनिस्टर मेंबर नहीं बन सकता। चेयरपर्सन कहां से अपॉइंट होगा? By speaker among the members. First chairperson A Ayyangar ji हैं जो कि 1950 से 54 में रहते हैं, ठीक है। आफ्टर इंडिपेंडेंस की बात करें, करंट चेयरपर्सन गिरीश बापट जी है, ठीक है। करंट चेयरपर्सन कौन है? गिरीश बापट जी। चलिए estimate committee on public undertaking की बात करते हैं तो 1964 में बनाई गई थी on recommendation of Krishnan Menon committee, ठीक है। 1964 पे कॉन्स्टिट्यूट होती है कृष्णन मेनन कमेटी के रिकमेंडेशन पे। 22 मेंबर कमेटी है, अगेन 15 कहां से लोकसभा से और सात कहां से आपके अपर हाउस जाते हैं राज्यसभा से। टेन्योर एक साल का होगा, minister can not be elected as a chairperson, ठीक है, या फिर कोई भी मेंबर भी मिनिस्टर नहीं हो सकता। चेयरपर्सन अपॉइंटेड बाय स्पीकर, ठीक है, among the elected members of committee from Lok Sabha. यहां से स्पीकर कहां से आएगा? इन पंद्रह लोगों में से आएगा, ना कि इन सात में से। चलिए फर्स्ट चेयरपर्सन की बात करते हैं तो पी गोविंद मेनन है। करंट की बात करते हैं तो संतोष गंगवार जी क्या है, इसके करंट चेयरपर्सन है। चलिए फाइनेंस कमीशन की बात करते हैं। आर्टिकल 280 क्या बोलता है? फाइनेंस कमीशन एक बनेगा पूरे इंडिया का, जो कि फाइनेंसेस के बारे में एक क्वासी जुडिशियल बॉडी रहेगा। क्वासी मतलब आधी अधूरी, ठीक है, या फिर सब जुडिशियल बॉडी रहेगी, ठीक है। Constituted by president every fifth year, ठीक है, और as early as he can necessary, मतलब जब भी चाहते हैं वो बेसिकली बना सकते हैं। बहुत ही नेसेसरी माना जाता है। सबसे पहले बाईस नवंबर 1951 पे बनी थी। और करंट की बात करते हैं तो एन के सिंह साहब करंट चेयरपर्सन है और पंद्रहवीं फाइनेंस कमीशन हमारे यहाँ पे अभी बैठी हुई है। लोकसभा कौन सी है? लोकसभा आपकी सेवनटीन्थ है, बट फाइनेंस कमीशन कौन सा है आपका? तो फिफ्टींथ है, ठीक है।
चलिए स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो चेयरपर्सन साहब रहेंगे। चेयरपर्सन कैसे रहेंगे, क्या बेसिस पे करा जाएगा, तो person having experience in public affairs, person having experience in public affairs जो होगा, ये इनकी क्राइटेरिया है या आपके लिए क्वालिफिकेशन है किसकी, चेयरपर्सन बनने की। बाकी इसमें चार मेंबर रहते हैं। एक मेंबर कहां से आएगा, जज ऑफ हाई कोर्ट और क्वालिफाइड टू बी जज ऑफ हाई कोर्ट। दूसरा member specific knowledge of finance and accounts of government, यहां से आएगा। तीसरा member having wide experience in the financial matters in administration. Finally चौथा member person having special knowledge of economics. ये चार मेंबर रहेंगे, इनकी चार की क्राइटेरिया है, क्वालिफिकेशंस हैं और हमारे एक चेयरपर्सन। तो बेसिकली फोर प्लस वन जो है इसकी क्या रहेगी, मेंबर्स, ठीक है, एक चेयरपर्सन और चार मेंबर। चलिए अपॉइंटमेंट की बात करते हैं, प्रेसिडेंट साहब अपॉइंट करते हैं और एलिजिबल फॉर रीअपॉइंटमेंट है, ठीक है। टेन्योर की बात करते हैं, पांच साल होता है या फिर कोई भी ऐसा पर्टिकुलर टर्म जो कि प्रेसिडेंट साहब स्पेसिफाई करते हैं। जनरली कन्वेंशन क्या है, पांच साल का। Power to manner of election and set qualification of parliament, ठीक है, इनके पास जो भी है मेंबर्स को किस हिसाब से नॉमिनेट करा जाएगा, पार्लियामेंट करेगी, कौन करेगी, किस टाइप से इलेक्शन होगा, ये सब इन्हीं के पास में है। फर्स्ट चेयरपर्सन की बात करते हैं तो के सी नियोजी जो है वो हमारे फर्स्ट चेयरपर्सन थे, किसके, आपके इसके फाइनेंस कमीशन के करंट की बात करते हैं तो एन के सिंह जी हैं, कौन सी पंद्रहवीं के दो हज़ार छब्बीस तक रहेंगे। चलिए ये था पूरा का पूरा आपका वन शॉट रिवीजन पूरे पार्लियामेंट का। I hope अभी तक हमने जो पढ़ा है वो सब आपको क्लियर होगा। इन केस I know इसमें बहुत सारे स्टैटिस्टिक्स थे, बहुत सारे आर्टिकल्स थे, तो अगर आपको ये वीडियो दोबारा देखना है तो यूट्यूब पे जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा झंझट है। I know बहुत सारी प्लेलिस्ट आ जाती हैं, बहुत सारे वीडियोस आ जाते हैं, स्पेशली ऑन Magnet Brains, क्योंकि हमारा कंटेंट ही इतना वाइड है। अब क्या करना है, कोई दिक्कत नहीं, हम आपके लिए लेकर आए हैं न्यू वेबसाइट, साथ ही साथ हमारा ऐप भी लॉन्च कर रहे हैं जो कि गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, तो please go download and do check it out. फिलहाल साइट कैसे काम करेगी, आपका काम ईजी कैसे होगा वो समझिए। सीधे जाना है Magnet Brains डॉट कॉम पे, जैसे ही लॉग इन करोगे आपके सामने पूरा पेज ऐसा खुलेगा, ठीक है। कुछ नहीं करना, स्क्रॉल डाउन कर देना है। जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे देखो आपके सामने पूरी की पूरी लिस्ट आ गई, ठीक है। सीबीएसई के केजी से लेके ट्वेल्थ तक के, UP board, Bihar board, IIT, NEET, JEE, सब कुछ मिलेगा आपको यहाँ पे। मैं कहां मिलूंगा, ओलंपियाड सेक्शन में। तो ओलंपियाड सेक्शन पे जैसे ही क्लिक करोगे ना तो ध्यान देना बाय डिफॉल्ट क्लास टेंथ आता है। आपको कहां टैब पे क्लिक करना है, class 9th के टैब पे क्लिक करना है। कहां करोगे, class 9th के टैब पे क्लिक करोगे। जैसे ही इस class 9 के टैब पे क्लिक करोगे आपके सामने जितने टीचर हैं जो आपके वेरियस ओलंपियाड के सेक्शन पढ़ा रहे हैं, वेरियस ओलंपियाड के सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, सब आपके सामने वॉच नाउ का बटन ले आएंगे, ठीक है। जैसे इस वॉच नाउ पे क्लिक करोगे क्या होगा, एक नया पेज लोड होगा जो कि ऐसा दिखेगा, कुछ दिक्कत नहीं है। नीचे स्क्रॉल डाउन कर लो तो देखो ये पूरे वीडियो आ गए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। जैसे इस प्लस पे क्लिक करोगे ना तो एक फर्दर ड्रॉप डाउन में खुलता है लिस्ट जो कि ऐसी दिखेगी। यहाँ पे आपको पूरा देखो वॉच नाउ मिल जाएगा, साथ साथ ये पर्टिकुलर टाइमिंग भी मिल जाएगी।
आप इवन इस पर्टिकुलर लिंक पे भी क्लिक कर सकते हो, इस हाइपर लिंक पे भी। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो क्या होगा, आपके सामने यूट्यूब प्लेयर वहीं खुल जाएगा। दैट मीन्स आपको यूट्यूब पे रीडायरेक्ट नहीं करा जाएगा, कोई एक पर्टिकुलर लिंक कॉपी पेस्ट करने के लिए नहीं दी जाएगी, सीधा सीधा YouTube player with same functionality आप ही के साइट पे, आप ही के डेस्कटॉप पे, लैपटॉप पे, पीसी पे वहीं खुल जाएगा। तो ये हमारी एक छोटी सी पहल थी आपकी एजुकेशन को और एक्सेसिबल बनाने की और बेटर बनाने की। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। कमेंट्स में जरूर बताइए अगर आपके कोई डाउट्स हैं, कोई सजेशंस है तो please they are welcome. Till then I know अभी तक आपने लाइक तो कर ही दिया होगा, शेयर वीडियो को करना बिल्कुल ना भूलें and please do subscribe to Magnet Brains. So thank you so much for watching this video.